नमस्कार, Hasanpura news express में आप सभी का स्वागत है। पंचायती सरगर्मी अब बहुत तेज हो चुकी है और इसी संदर्भ में हमारी टीम आ पहुंची है हसनपुरा प्रखंड के पियाउर पंचायत के ये झौवा गांव है और यहां पे आज हमारे साथ प्रत्याशी भी मौजूद हैं और समर्थक भी मौजूद हैं। जी हां, हम बात कर रहे हैं आज यहां से भावी युवा मुखिया प्रत्याशी सतीश कुमार यादव जी का और ये हमारे साथ मौजूद है। इनसे जानेंगे, कल इनके समर्थक से बात हुई थी, आज ही हमारे साथ मौजूद है, इनके समर्थक भी मौजूद है। ये सारे हुजूम देख सकते हैं, बहुत लोग इनको सपोर्ट कर रहे हैं यहाँ पर इस पंचायत में और सबसे हॉट कंटेस्टेड ये हैं, मतलब मुखिया यहाँ का। तो इनसे बात करेंगे। सबसे अ, पहले आपका स्वागत है सर हमारे चैनल पर।
सबसे पहले आपके चैनल को मैं भी स्वागत करता हूं और पूरे पंचायत की जनता को प्रणाम आदाब सलाम करता हूं।
अ, सर, कल आपके सपोर्टरों से मेरी बात हुई थी, उन उन लोगों ने काफ़ी सपोर्ट किया आपको क्योंकि आपने अच्छा काम किया है। अगर आप जीतते हैं इस पंचायत से तो आपकी विकास की रोड मैप क्या होगा?
सबसे पहले अगर हम चुनाव जीतते हैं तो सबसे पहले मेरा विकास शिक्षा होगा। सबसे पहले शिक्षा विकास होगा, क्योंकि आप देख लीजिए इस सारे स्कूल का क्या हालत है। स्कूल का हालत और स्कूल में पढ़ाई का हालत, दोनों का हालत देखिए, बहुत मतलब बुरा हाल है। सबसे पहले इस पर हम ध्यान देंगे, उसके बाद रोड और नाली और रोज़गार पे ध्यान देंगे। और हम कोशिश करेंगे कि जितना नवयुवक लोग मेरे साथ हैं और मेरे पंचायत के जितना नवयुवक हैं सबके लिए रोज़गार मिले, उसके लिए हम पूरी व्यवस्था करेंगे कि हर जगह जगह कुटीर उद्योग का व्यवस्था करें।
पिछले पाँच साल के विकास की बात किया जाए पूरे पंचायत में, उसको आप कितना सत्य मानते हैं?
अब पिछले पाँच साल में जो विकास हुआ है वो तो जनता के सामने दिखाई दे रहा है कि कितना पाँच साल में विकास हुआ है। आप देखिए, हम लोग ये बारिश के मौसम में अभी चुनाव में घूम रहे हैं, यहाँ तक कि पियाउर बसवत नगर से पियाउर तक जाने का रास्ता नहीं है। हम लोग दूसरे पंचायत होकर के घूम के जा रहे हैं और रास्ता नहीं है कि हम लोग गांव-गांव में भी कहीं-कहीं ऐसा हालत है कि पाकी में चल रहे हैं। बसवत नगर में, झौवा में मतलब नाली का पानी रोड पे ही चल रहा है। ऐसे यही तो विकास है, पाँच साल का विकास और दस साल का।
और सुनने में आया है कि आप ना जीतते हुए भी बहुत सारा काम कराए हैं, उसके बारे में ज़रा बताइए।
जी हाँ, हम ना जीतते हुए भी मतलब दूसरे का फंड और मेरे मतलब अपना जो टेंडर है, लाइसेंस है, उससे हम काम कराए हैं, ठीक है। और बहुत जगह काम कराए हैं। और जहाँ ठेहुन भर पानी लगता था गली नली में, जैसे आप देखिए बलेथरी में पूरा वहाँ पे मतलब ठेहुन भर उसमें कीचड़ रहता था, लोग जाते आते थे, शादी विवाह हर चीज़ में परेशानी होता था। उस चीज़ को हम बनवाए वहाँ पे और अच्छा से बनवाए खड़ा होकर के।
ये विकास किए, उसके बाद से छठ घाट बनवाए अपने यहाँ, मतलब इस तरह का विकास बहुत किए हैं। अब।
आप बने रहे हमारे साथ, कुछ लोग यहाँ पर स्थानीय मौजूद हैं, इनसे बातचीत करेंगे, हम जानेंगे आपके बारे में और यहाँ के पियाऊर पंचायत के बारे में। यहाँ के सतीश यादव बीच मैदान में खड़े हैं पंचायत पियाऊर पंचायत से। आ, इस पर विकास के बाद, हाँ विकास के बाद वो बोले हैं कि हम ना जीते हुए भी वो विकास किए हैं, क्या कहना चाहते हैं?
विकास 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 किए हैं वो। विकास किए अरंडा में, विकास किए हैं बलथरी में और उजराहा में उजराहा में कबीलपुरा में विकास किया है। दूसरे के फंड से। आप पंचायत का फंड नहीं है। विकास किया है जितना किया है दूसरे के फंड से।
आपको क्या लगता है?
अच्छा लगता है।
आपको क्या लगता है ना जीतते हुए भी इतना काम किया, जीतते हैं तो किस प्रकार का विकास होगा, आप क्या करवाना चाहेंगे?
अब अब जब जब जीतेगा तब आप जो उसको जो फंड मिलेगा उस फंड से यहाँ यहाँ का विकास हो यहाँ का पंचायत का विकास होगा।
क्या नाम हुआ आपका?
दीनदयाल प्रसाद श्रीवास्तव।
दीनदयाल प्रसाद श्रीवास्तव जी। और भी कुछ लोग मौजूद हैं, कुछ युवा भी मौजूद हैं। ये हाँ जी बताइए, आप बताइए,
सतीश कुमार यादव ने हमारे कलपुरा और बलथरी में बहुत सा काम किए हैं। बिना जीते हुए छठ घाट बनाए हैं, रोड बनाए हैं और हमारा कलपुरा बलथरी का आदमी इनको मान सम्मान करते हैं। क्या कि बुद्धि विचार व्यवहार इनका बढ़िया है, ये देख कर इसको मान सम्मान दोनों तीनों टोला में करते हैं, इसलिए हम इन लोग को खड़ा किया है। और जीतने के बाद विकास का जो भी काम आएगा हम लोग इनसे करवाएंगे, रोड बनवाएंगे, धर्मशाला करवाएंगे, जो भी है।
नाम क्या हुआ आपका?
नाम हमारा साहेब यादव।
और भी लोग मौजूद हैं। आरोप और प्रत्यारोप का दौर जारी है, इस पे आपका क्या कहना है? बहुत से सारा इल्ज़ाम भी लगते हैं प्रत्याशियों पे, आपका क्या कहना है?
देखिए, हम लोग का विपक्षी पार्टी का तो आरोप लगाना काम है, लेकिन हम लोग का अपना काम है, वो जो भी कहें, लेकिन जो जनता कहेगी वही हम लोग करेंगे। जनता भी समझती है कि अगला विपक्षी क्या कह रहा है, क्या नहीं कह रहा है। हम लोग तो जीतने के लिए लड़े हैं और जीतेंगे भी। विपक्षी चाहता है कि कोई भी आरोप लगा के झूठा सच्चा लगा के जी हराना चाहता है कि हम खुद हार रहे हैं और दूसरों को भी हरा दें, लेकिन इससे कोई असर नहीं पड़ेगा, हम लोग जीतेंगे।
नाम क्या हुआ आपका?
सुनील यादव।
सुनील यादव। चलिए एक बार और भी लोग यहाँ पे मौजूद हैं। जी ये बताइए, सभी प्रत्याशी बीच मैदान में है, आपको सबसे ज़्यादा सतीश यादव के अंदर क्या खासियत है कि आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं और क्यों वोट देंगे?
देखिए, हम लोग का यही सब युवा नेता हैं सतीश यादव, हम लोग भी युवा हैं। इन पर भरोसा यही कर रहे हैं कि देखिए ये लालच में नहीं है, युवा हैं, ये अपने को हड़पेंगे नहीं, साथ में रहेंगे और साथ में रखेंगे, पंचायत को भी साथ में रखेंगे और पंचायत में भी विकास करेंगे।
एक बार फिर अपने प्रत्याशी के पास चलते हैं। सभी आपके सपोर्टर हैं और सपोर्ट कर रहे हैं और आरोप प्रत्यारोप का दौर भी जारी है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
अब देखिए, सभी युवा मेरे साथ हैं, पूरे पंचायत में लगभग मतलब जितना युवा हैं सब मेरे साथ हैं, हम उनके साथ हैं। और प्रत्यारोप अप्रत्यारोप का जहाँ तक बात है तो हमको सारे लोग मतलब अब नाम तो नहीं रखेंगे, लेकिन चाह रहे हैं कि कैसे भी इनको बदनाम किया जाए, कैसे भी इनको मतलब गुमराह किया जाए, जनता को गुमराह किया जाए कि सतीश ऐसा है वैसा है। मतलब हम लोग जीत रहे हैं, ठीक है। आप खुद पंचायत में घूम करके देखिए, हम लोग जीत रहे हैं, लेकिन ये लोग को मतलब नहीं होता है कि अब दर्द हो रहा है तो दर्द के चलते ये लोग गुमराह कर रहे हैं, लोगों को मतलब जा जा के भड़का रहे हैं। लेकिन लोग आज के डेट में ना बहुत चालाक है और लोग समझ गए हैं ना कि कौन जीत रहा है और किसको जिताना चाहिए पंचायत में और कौन जीतेगा तो विकास करेगा। इसलिए लोग आज के डेट में बहुत चालाक हैं और वो उसी को भी वो अपना कीमती वोट देंगे जो उस लायक है।
दो दिन दो दिन रह गया है मात्र मतदान होने में, आज पाँच तारीख हो गया, तीन दिन रह गया है, दो दिन एक दिन मतदान होना है। क्या अपील करना चाहेंगे पूरे पंचायत वासियों को?
पूरे पंचायत के ग्रामीण जनता जनार्दन को मैं यही अपील करना चाहूँगा कि आप सभी लोग निर्धड़क होकर के आप लोग अपना वोट, कीमती वोट दीजिए और किसी के बहकावे में नहीं आइए, किसी से, किसी के डराने से नहीं डरिए। आप अपना वोट एकदम बूथ पे जा कर के और हि, पूरी हिम्मत के साथ वोट दीजिए और आप अपने प्रत्याशी को, जो भी प्रत्याशी आप चुने हैं उसको वोट दीजिए, लेकिन किसी के डराने धमकाने से नहीं डरिए।
Hasanpura news express टीम के तरफ से हम भी यही निवेदन करते हैं कि आने वाले 8 अक्टूबर को आप ज़्यादा से ज़्यादा मतदान करें और एक स्वच्छ और शिक्षित प्रत्याशी को चुनें और अपने पंचायत और अपने लिए विकास का दरवाज़ा खोलें। बहुत बहुत धन्यवाद।
मेरा मुखिया कैसा हो? जीता था भाई, जीता था। क्यों पड़ा हो चक्कर में? कोई नहीं है टक्कर में। क्यों पड़ा हो चक्कर में? कोई नहीं है टक्कर में। मेरा मुखिया कैसा हो? सतीश भैया जैसा हो। जीता था भाई, जीता था। चमड़ी छाप जीता था। क्यों पड़ा हो? मेरा मुखिया कैसा हो? भैया जैसा हो। मेरा मुखिया कैसा हो? भैया जैसा हो। जीता था भाई, जीता था। चमड़ी छाप जीता था। जीता था भाई, जीता था।